स्वागत है आप सभी का एक और फिर से न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। आज की वीडियो में हम ट्रेडिंग से संबंधित कुछ नियमों के बारे में बात करेंगे। तो अगर आप न्यू है मार्केट में, कुछ दिन ही हुए हैं आपको ट्रेडिंग स्टार्ट किए हुए, तो इन नियमों की जानकारी होना आपके लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि ट्रेडिंग दो प्रकार से की जाती है। एक होता है आपका intraday ट्रेडिंग और एक होता है आपका delivery ट्रेडिंग। दोनों में अलग अलग नियम होते हैं और दोनों में चार्जेस भी अलग अलग होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अपन intraday की। intraday का मतलब ये होता है कि आप सेम डे खरीद के सेम डे ही सेल कर रहे हैं, और delivery का मतलब ये होता है कि आपने आज खरीदा, अब आज के अलावा कुछ दिनों बाद आप उसको सेल करते हैं तो उसको delivery बोला जाता है। तो देखिए, अगर आप intraday में ट्रेडिंग कर रहे हैं, मान लीजिए आपने आज कोई शेयर खरीदा और आज के आज ही उसको आपने बेच दिया, सपोज करिए उस ट्रेड में आपको पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ है, तो अगर आप अपना पैसा विड्रॉल करना चाहते हैं तो आपका पैसा विड्रॉल सेम डे नहीं होगा, वो सेकेंड डे होगा। मतलब आज आपने जो ट्रेडिंग की है तो उसका सेटलमेंट शाम को होगा, देन दूसरे दिन फिर अपना पैसा विड्रॉल कर सकते हैं। और अगर कोई शेयर आपने delivery में खरीदा है, मतलब delivery सेलेक्ट करके आपने उसको बाई किया, आज बाई किया आपने सुबह और आज के आज ही उसको आप सेल कर देते हैं, तो वो ट्रेड भी आपका एज ए intraday ट्रेड माना जाएगा और उसमें जो चार्जेस होंगे वो intraday वाले ही अप्लाई होंगे। अगला पॉइंट, विड्रॉल की रिक्वेस्ट आप वर्किंग डेज में ही लगा सकते हैं। मतलब कि जो आपका विड्रॉल आएगा ना, वो आपको वर्किंग डेज में ही आएगा, जिस दिन मार्केट की छुट्टी रहेगी, जैसे शनिवार रविवार को तो मार्केट बंद रहता ही है। इसके अलावा कोई और अगर पब्लिक हॉलीडे रहता है जिस दिन मार्केट बंद होता है, तो उस दिन अगर आप विड्रॉल की रिक्वेस्ट लगाएंगे तो वो आपका वर्किंग डेज में ही पैसा आएगा। और जब भी आप पैसा demat अकाउंट में ऐड करेंगे, जिस भी तरीके से आप करते हैं, तो पैसा आपका तुरंत ऐड हो जाता है। मान लो फ़ोनपे से किया आपने या किसी भी और तरीके से नेट बैंकिंग से किया, तो तुरंत आपका इंस्टेंट पैसा आपके demat account में शो होने लगता है। लेकिन जैसे ही आपने तुरंत पैसा ऐड कर दिया तो तुरंत के तुरंत आप पैसा विड्रॉल नहीं कर सकते हैं। विड्रॉल आपका एक दिन बाद ही होगा वो। कि आप सोचो कि मैंने अभी पैसा तुरंत ऐड किया है टेस्टिंग के लिए, वो तुरंत आप पाँच मिनट बाद विड्रॉल की रिक्वेस्ट लगाओ तो विड्रॉल की रिक्वेस्ट आपकी नहीं लगेगी। और जब भी आप पैसा विड्रॉल करोगे तो विड्रॉल भी आपका तुरंत नहीं होगा। कि मान लो अगर मैंने अभी विड्रॉल की रिक्वेस्ट लगाई है, सोमवार का दिन है, मॉर्निंग में नौ बजे विड्रॉल की रिक्वेस्ट लगाता हूँ, तो तुरंत पैसा मेरे पास नहीं आएगा। अधिकतम चौबीस घंटे का समय लगता है, चौबीस घंटे पैसा हमारे बैंक अकाउंट में आता है। और ये वर्किंग डेज होना चाहिए, मतलब वर्किंग टाइम में ही आता है, नॉन वर्किंग डेज में नहीं आता है। अगला पॉइंट ये है कि मान लीजिए आपने intraday में ट्रेडिंग की है, आपने काफ़ी सारे ट्रेड कर लिए, आपने दस बारह ट्रेड कर लिए। अब आपको समझना है कि आपकी कितनी ब्रोकरेज लगी है, कितने आपके चार्जेस लगे हैं, इसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो आपको वेट करना है रात तक का। रात को क्या होता है कि जो भी आप ट्रेडिंग करोगे तो रात को आपकी मेल आईडी पर एक मेल सेंड किया जाता है कंपनी की साइड से, जिस भी कंपनी में आपका demat account होता है उसका नाम होता है कॉन्ट्रैक्ट नोट। कॉन्ट्रैक्ट नोट से आप सर्च करेंगे, मेल आईडी में जाएंगे सर्च बार में, वहाँ पे टाइप करेंगे कॉन्ट्रैक्ट नोट, तो कॉन्ट्रैक्ट नोट करके आपको एक मेल मिलेगा, ठीक है। उस कॉन्ट्रैक्ट नोट में क्या होगा कि आपके जो भी दिन भर में आपने ट्रेड किया है उस ट्रेड की सारी जानकारी कि कितना प्रॉफिट हुआ आपके लिए, क्या क्या आपके चार्जेस लगे हैं, पूरा का पूरा डिटेल आपको उस कॉन्ट्रैक्ट नोट में देखने को मिल जाएगा। कई बार क्या होता है कि हम कंफ्यूज होते हैं जब भी हम ट्रेडिंग करते हैं intraday में, मान लीजिए ट्रेड कर रहे हैं मगर, तो हम क्या करते हैं, मान लो हमें प्रॉफिट हो, सपोज करिए हमें चार सौ रुपये का प्रॉफिट होता है, तो तुरंत हम जाके फंड्स में जाके चेक करते हैं कि हमारा फंड कितना बढ़ गया। फिर मान लो पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ, फिर मान लो दो सौ रुपये का नुकसान हो गया, तो बार बार हम फंड्स वाले सेक्शन में जाके चेक करते हैं कि कितना हमें प्रॉफिट हो गया है या कितने हम लॉस में हैं। तो कई बार क्या होता है कि वहाँ पर हम देखते हैं तो अमाउंट सेटल नहीं हुआ होता है चूँकि, तो वहाँ पर हमें जो भी अमाउंट दिखाता है ना वो गलत बताता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको वेट करना है क्योंकि सेटलमेंट के लिए एक दिन लगता है। तो दूसरे दिन आपको मॉर्निंग में देखना है। जैसे मान लो अपने सोमवार के दिन आपने ट्रेडिंग किया, अब आपको पूरा इसका देखना है कि कितना सेटल होने का फंड मेरे डीमेट बच रहा है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, दूसरे दिन मॉर्निंग में मतलब मंगलवार की सुबह नौ बजे आप अपने demat account में चेक करिए। ट्रेड करने से पहले कोई भी ट्रेड मत करिए, उससे पहले अपने demat account में चेक करिए कितना फंड है आपके डीमेट में। तो उससे फिर अनुमान लगा सकते हैं आप, मतलब कैलकुलेशन कर सकते हैं कि सोमवार के दिन मान लो आपके डीमेट में दस हज़ार रुपये था और मंगलवार को आपने डीमेट आप मॉर्निंग में नौ बजे देखा तो आपके अकाउंट में बचता है कितना, नौ हज़ार रुपये। तो आपने ये समझे कि एक हज़ार रुपये का मुझे नुकसान हुआ है। अब एक हज़ार मतलब वो आपके चार्जेस भी हो सकते, सब कुछ मिला के टोटल आपके अकाउंट में कितना, एक हज़ार रुपये का डेबिट हुआ है, नौ हज़ार रुपये आपके डीमेट में है। और कितने चार्जेस लगे हैं, कितना लॉस हुआ है, इसकी जानकारी तो आपको कॉन्ट्रैक्ट नोट में मिल जाएगी। अब बात करते हैं delivery की, कि अगर आपने कोई शेयर delivery में सेलेक्ट करके बाय किया है, मतलब delivery सेलेक्ट करके आप उसको खरीद रहे हैं और खरीद के अगर आप उसको कुछ दिनों के लिए होल्ड करते हैं, मान लीजिए आप बीस से पच्चीस दिन आपने उसको होल्ड किया, होल्ड करके फिर आप जब उसको सेल करने के लिए जाएंगे ना तो डायरेक्टली आपका शेयर सेल नहीं होगा। सेल करने से पहले आपसे वो टी पिन मांगेगा, मतलब आपसे ऑथेंटिकेट करने के लिए बोलेगा, आपसे परमिशन मांगेगा कि पहले आप इसको ऑथेंटिकेट कीजिए ओटीपी के द्वारा, then फिर सेल होगा आपका। डायरेक्टली आपका शेयर सेल नहीं होगा, डायरेक्टली आपका शेयर सेल हो जाएगा उस केस में जब आप demat account कंपनी को, मतलब जो भी आपकी ब्रोकरेज फर्म है उसको पीओए फॉर्म दे देते हो। पावर ऑफ अटॉर्नी का एक फॉर्म होता है, अगर वो सबमिट कर देते हैं अपनी ब्रोकरेज फर्म के लिए तो फिर जब भी आप delivery सेल करेंगे तो आपसे टी पिन नहीं पूछेगा, आपका डायरेक्टली सेल आउट हो जाएगा। लेकिन अगर आपने पावर ऑफ अटॉर्नी नहीं दिया है तो फिर टी पिन के द्वारा आपको सेल करना पड़ेगा। और इसमें भी ये नियम होता है कि जैसे मान लो आज आपने delivery खरीदी है, सोमवार के दिन आपने delivery खरीदी और मंगलवार के दिन ही अगर आप बेचते हो उसके लिए, तो फिर आपसे टी पिन नहीं पूछेगा, क्योंकि अभी उसका सेटलमेंट नहीं हो पाया है। दो दिन का समय लगता है टोटल सेटलमेंट होने के लिए delivery में। बुधवार के दिन मतलब एक दिन छोड़ के जाओ उसको बेचने जाएंगे ना, तो फिर आपसे टी पिन मांगेगा वहाँ पर। और सेटलमेंट से पहले अगर आप उसको बेचते हैं, जैसे मान लो सोमवार को आपने ख़रीदा और मंगलवार को ही अगर आप बेच रहे हैं, तो फिर आपसे बेचने के लिए भी एक्स्ट्रा मार्जिन मांग सकता है। किसी किसी स्टॉक में ऐसा होता है जो ख़राब कैटेगरी के स्टॉक होते हैं उनमें ज़्यादा मार्जिन आपसे पूछ लेता है कि मान लो आपने एक लाख के शेयर खरीदे हैं और उसको दूसरे दिन ही आप उसको बेचने के लिए जाते हो, तो फिर आपसे demat account में मार्जिन मांगता है कि एक्स्ट्रा मार्जिन डालिए demat account में। हालांकि मार्जिन वो ज़्यादा कहीं नहीं है, बस वो यूटिलाइज़ करने के लिए होता है, बाद में सेटल होकर आपके डीमेट में पूरा का पूरा आ जाता है। अगला पॉइंट कि जो भी आप टी पिन बनाते हैं, मतलब जो भी आपने टी पिन जनरेट किया, तो टी पिन आपका एक बार ही आपको जनरेट करना पड़ता है, बार बार टी पिन जनरेट करने की जरूरत नहीं होती है। उसी टी पिन को बार बार यूज़ कर सकते हैं। और जो भी टी पिन आप डालोगे, जैसे मान लो मेरे पास कुछ शेयर्स हैं, एक महीने पहले मैंने खरीदे थे, उनको मैं आज बेच रहा हूँ, तो मुझे पहले टी पिन डाल के उसको वेरीफाई करना पड़ेगा। तो जो मैं वेरीफिकेशन करूँगा ना, वो सिर्फ आज के लिए वैलिड होगा। दूसरे दिन अगर मैं कुछ और शेयर अपने बेचना चाहूँ तो दोबारा से मुझे टी पिन वेरीफाई करना पड़ेगा। मतलब कि टी पिन जो अपन वेरीफाई करते हैं वो एक दिन के लिए वैलिड होता है। टी पिन वही डालना है, टी पिन अपन को बार बार जनरेट नहीं करना है, वही टी पिन है। जैसे मान लो मेरा टी पिन है double one double two double three, ये मेरा टी पिन है। तो आज अगर मुझे वेरीफाई करना है तो आज मैं यही टी पिन डालूंगा। कल मुझे वेरीफाई करना है तो कल वापस से मैं यही टी पिन डाल के ओ टी पी डाल के वेरीफाई कर दूंगा। इसलिए टी पिन जब आप बनाओ तो उसको लिख के रख लो अपने पास, ताकि आप उसको भूलो ना। अगला पॉइंट कि जब भी आप delivery सेल करेंगे, कि मान लो मेरे पास कोई delivery रखी हुई है, उसको मैं आज सेल करता हूँ, तो जैसे ही मैं सेल करूँगा, सपोज़ करिए मैंने दस हज़ार रुपये के शेयर सेल किए हैं, तो दस हज़ार रुपये पूरे के पूरे मुझे तुरंत demat account में नहीं दिखेंगे, उसका कुछ परसेंटेज अमाउंट ही मेरे demat account में आएगा यूज़ करने के लिए। अधिकतर ट्रेडर जो भी फ्रेशर्स होते हैं, जिनको जानकारी नहीं होती है, वो लोग परेशान हो जाते हैं, घबराने लगते हैं कि यार मैंने दस हज़ार की होल्डिंग सेल की है और दो हज़ार या तीन हज़ार या पाँच हज़ार ही मेरे डीमेट में आया है, अभी पूरा पैसा नहीं आया है। तो क्या होता है कि सेटलमेंट का जो समय होता है ना, उस वजह से नहीं आता, क्योंकि सेटल हो नहीं पाता है पैसा, सेटल उसके अगले दिन होना होता है। तो तुरंत जैसे ही आप delivery सेल करोगे तो कुछ परसेंटेज अमाउंट, वो भी शेयर्स के ऊपर डिपेंड करता है, अलग अलग कंपनीज के शेयर होते हैं, अलग अलग क्वालिटी के शेयर्स होते हैं, तो क्वालिटी के हिसाब से आपके डीमेट में पैसा आ जाता है। कि जैसे मान लो एच डी एफ सी को आपने बेचा तो उसका तीस से चालीस परसेंट पैसा आपको यूज़ करने के लिए आ गया आपके demat account में, बाकी का पैसा आपको दूसरे दिन आपके डीमेट में पूरा का पूरा क्रेडिट हो जाता है। लेकिन विड्रॉल आप दूसरे दिन भी नहीं कर पाओगे। जैसे मान लो सोमवार के दिन आपने delivery भेजी तो सोमवार को पूरा पैसा नहीं आया, मान लीजिए फिफ्टी परसेंट पैसा आपके डीमेट में शो होने लगा, जिसको आप यूज़ कर सकते हैं किसी और ट्रेड के लिए। अगले दिन आप देखेंगे मंगलवार के दिन, तो जितनी भी अमाउंट की आपने delivery बेची थी पूरा का पूरा पैसा आपके मंगलवार के दिन आपके demat account में शो होने लगेगा। लेकिन मंगलवार को भी आप उसको विड्रॉल नहीं कर सकते। विड्रॉल आप कर पाएंगे उसको बुधवार वाले दिन, मतलब विड्रॉल की जो रिक्वेस्ट है वो बुधवार वाले दिन लगा पाएंगे। अगला पॉइंट ये है कि जो मैं यहाँ पे delivery शब्द यूज़ कर रहा हूँ वो मैं कैश में delivery के लिए यूज़ कर रहा हूँ। मार्केट के सेगमेंट होते हैं कैश, फ्यूचर एंड ऑप्शन। तो कैश में जो मैं बात कर रहा हूँ तो कैश में जो अपन delivery लेते हैं उसकी कोई वैलिडिटी नहीं होती है, कितने दिन के अंदर अपन को बेचना है। अपन अपने शेयर को एक साल भी होल्ड कर सकते हैं, दस साल भी होल्ड कर सकते हैं। लेकिन वही बात की जाए अपने derivatives की, जैसे फ्यूचर्स की बात करें या फिर ऑप्शंस की बात करें, तो वहाँ पे अगर अपन delivery में कोई खरीदते हैं, कोई परचेजिंग करते हैं, तो उसकी एक्सपायरी होती है, मतलब एक टाइम फ्रेम होता है कि इस टाइम से पहले पहले आपको उसको बेचना पड़ेगा। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि मान लो जैसे कि ऑप्शंस की कोई आपने ट्रेड लिया, कोई प्रीमियम आपने बाय किया और मान लो आपने सोमवार के दिन उसको बाय कर लिया और दो दिन बाद उसको आप गुरुवार के दिन उसको आप सेल करते हैं, तो उसका जो सेटलमेंट है ना वो तो शाम को ही हो जाएगा। मतलब शुक्रवार वाले दिन आपको पैसा आपके डीमेट में दिखने लगेगा और उसको आप विड्रॉल भी कर सकते हैं। वहाँ पर जो सेटलमेंट वाली कंडीशन है वो intraday वाली लागू होंगी वहाँ पर, लेकिन कैश में जो delivery है उसके लिए दो दिन का समय लग जाता है।
और अगला पॉइंट ये है कि intraday और delivery में चार्जेस अलग अलग होते हैं। चार्जेस के ऊपर मैंने डिटेल में एक वीडियो बनाई हुई है, उस वीडियो को आप देख लीजिए चार्जेस वाली। चैनल पर आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको वीडियो मिल जाएगी, उसका थंबनेल आपको अभी स्क्रीन पर दिख रहा है, ये वाली वीडियो, इसको आप देख लेंगे तो चार्जेस के बारे में आपको डिटेल में जानकारी हो जाएगी। अगला और लास्ट पॉइंट ये है कि पैसा आपको सिर्फ अपने रजिस्टर्ड बैंक अकाउंट से ही ऐड करना है। कि जैसे मान लीजिए आपके पास तीन बैंक अकाउंट है, एच डी एफ सी है, एस बी आई है और आई सी आई सी आई है। आपने demat account open कराया, उसमें आपने एस बी आई की डिटेल दी है, तो जब भी आप पैसा ऐड करोगे ना अपने demat account में तो हमेशा आपको एस बी आई के द्वारा ही करना है जो आपने दिया है डीमैट ओपन करते समय। और जब भी आप पैसा विड्रॉल करेंगे ना तो बाय डिफॉल्ट वो आपके एस बी आई के खाते में ही आएगा जो कि आपका रजिस्टर्ड है आपके demat account से। इस बैंक अकाउंट के अलावा किसी और बैंक अकाउंट से अगर आप पैसा ऐड करेंगे, भले ही वो आपके नाम पर क्यों ना हो, तो पैसा आपका ऐड नहीं होगा, वो ट्रांजेक्शन आपका फेल हो जाएगा या फिर वो अटक जाएगा। फिर आपको customer केयर में कॉल करके उस पैसे को आपको रिवर्स करवाना पड़ेगा। अगर दूसरे बैंक अकाउंट से पैसा आप ऐड करना चाहते हैं, कि मान लो आपका दूसरा जो एच डी एफ सी का है उससे आप ऐड करना चाहते हैं, तो पहले आपको demat account में H D F C bank link करना पड़ेगा, फिर उसके बाद आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। Demat account में एक साथ दो या तीन बैंक अकाउंट भी आप लिंक कर सकते हैं। बस वो बैंक अकाउंट आपके नाम पर होना चाहिए, किसी और के नाम का बैंक अकाउंट आप ऐड नहीं कर सकते हैं। और यही इसकी खासियत होती है demat account की कि आप बिल्कुल सेफ होते हैं। कि मान लो जैसे कि आपने अपना आईडी पासवर्ड किसी और व्यक्ति को अगर दे दिया, आपके फैमिली में है कोई, उसको आपने दे दिया ट्रेड करने के लिए, हालांकि ऐसा नहीं करना है, अपना आईडी पासवर्ड किसी और को नहीं देना है। ट्रेडिंग में आपका खुद का पैसा लगा होता है तो आपको खुद ही करना है। बट बाई चांस अगर मान लीजिए मिसयूज हो जाता है, किसी ने आपका आईडी पासवर्ड चुरा लिया, वो ज़्यादा से ज़्यादा आपके डीमैट में ट्रेड कर पाएगा केवल, बाकी पैसा विड्रॉल नहीं कर सकता है। विड्रॉल करेगा भी तो वो आपके खाते में ही आएंगे, वो उसको वो नहीं निकाल सकता है। तो ये थे ट्रेडिंग से संबंधित कुछ नियम जो कि आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी थे, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा भी काफ़ी सारे नियम और होते हैं, काफ़ी सारे रूल्स और होते हैं जिनके बारे में अपन किसी और वीडियो में बात करेंगे, लेकिन ये कुछ बेसिक नियम थे जो हमें जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम नए हैं मार्केट में, कुछ दिन ही हुए हमें ट्रेडिंग start किए हुए, तो इन नियमों के बारे में जानना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। बेसिक नियम थे जो मार्केट के, वो बता दिए आपके लिए। उम्मीद करता हूँ कि मैंने जो आपके लिए बताया है, जो समझाया है, आपको समझ में आया होगा अच्छे से। और वीडियो अगर पसंद आई हो तो इसको लाइक ज़रूर करना, और चैनल पर अगर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। तो चलिए मिलेंगे अपन किसी और न्यू वीडियो में किसी और न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए thank you and bye.